कौन सी धातु इस्पात के बराबर मजबूत किंतु भार में उसकी आधी होती है? कौन सी धातु है जो कि इस्पात के बराबर मजबूत होती है किंतु वजन में उसकी आधी होती है? तो वह है टाइटेनियम। टाइटेनियम। कौन सी धातु रोशनी के बल्ब के फिलामेंट के रूप में प्रयुक्त की जाती है? कौन सी धातु है जो कि बल्बों के फिलामेंट के रूप में प्रयुक्त की जाती है? तो वह है टंगस्टन। टंगस्टन। राजस्थान स्थित डेगाना किसके उत्पादन के लिए होता है? राजस्थान स्थित डेगाना यह किसके उत्पादन के लिए होता है? तो यह टंगस्टन चौहत्तर के लिए होता है। किस धातु का गलनांक कितना कम है कि वह हाथ में ही पिघल जाती है? किस धातु का गलनांक इतना कम है कि वह किसमें हाथ में ही पिघल जाती है? तो वह है गैलियम का। गैलियम का। नेक्स्ट है कि कौन सी धातु अर्धचालक की भांति ट्रांजिस्टर में प्रयुक्त होती है? तो वह है जर्मेनियम। जर्मेनियम। नाभिक रिएक्टर्सों में न्यूट्रॉन नियंत्रक के रूप में क्या प्रयोग किया जाता है? तो नाभिक रिएक्टरों में न्यूट्रॉन नियंत्रण के लिए कैडमियम या बोरान का प्रयोग किया जाता है। कैडमियम या बोरान का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, कौन सा तत्व स्टील में संरक्षण प्रतिरोध उत्पन्न करता है? कौन सा तत्व है जो कि स्टील में संरक्षण प्रतिरोध करता है? तो वह है निकेल। स्टील में कठोरता प्रदान करने के लिए किसकी मात्रा बढ़ाई जाती है? स्टील में कठोरता प्रदान करने के लिए किसकी? मैग्नीज की मात्रा बढ़ाई जाती है। मैग्नीज की मात्रा बढ़ाई जाती है। किस रेडियोधर्मी तत्व की किरणों का कैंसर के उपचार में प्रयोग किया जाता है? किस रेडियोधर्मी तत्व की किरणों को कैंसर के उपचार में प्रयोग किया जाता है? तो कोबाल्ट सिक्सटी का प्रयोग किया जाता है। नाभिक रिएक्टर में ईंधन का काम करता है। नाभिक रिएक्टर में ईंधन का काम कौन? यूरेनियम करता है। यूरेनियम करता है। नाभिक ऊर्जा प्राप्त करने के लिए किस तत्व का प्रयोग किया जाता है? नाभिक ऊर्जा प्राप्त करने के लिए यूरेनियम तत्व का प्रयोग किया जाता है। नागासाकी पर संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा गिराए गए परमाणु बम में किसका प्रयोग किया गया था? तो यह प्लूटोनियम का प्रयोग किया गया था। प्लूटोनियम का प्रयोग किया गया था। आतिशबाजी में हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण से दिखाई देता है? आतिशबाजी में जो हरा रंग दिखाई देता है यह बेरिलियम की उपस्थिति के कारण से दिखाई देता है। उर्वरकों के निर्माण में कौन सा तत्व प्रयोग किया जाता है? उर्वरकों के निर्माण में कौन सा तत्व प्रयोग में लाया जाता है? तो यह पोटेनियम लाया जाता है। पोटेनियम लाया जाता है। प्याज लहसुन में गंध किस तत्व की उपस्थिति के कारण से होती है? प्याज लहसुन में जो गंध होती है यह पोटेनियम की उपस्थिति के कारण से होती है।
एक रेडियोधर्मी तत्व जिसके भारतवर्ष में बड़े भंडार पाए जाते हैं वह कौन सा? एक रेडियोधर्मी तत्व जिसके भारतवर्ष में बड़े भंडार पाए जाते हैं वह है थोरेनियम, थोरेनियम। किस धातु को प्राप्त करने के लिए बॉक्साइट अयस्क है? किस धातु को प्राप्त करने के लिए बॉक्साइट अयस्क है? तो वह है एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम। फिटकरी ग-, फिटकरी गदले पानी को किस प्रक्रिया द्वारा स्वच्छ किया जाता है? तो वह किसके फिटकर फैक्ट्री गंदे पानी को स्कंदन विधि के द्वारा स्वच्छ करती है। मणित और नीलम रासायनिक रूप से कैसे जाने जाते हैं? मणित और नीलम रासायनिक रूप से सामान्य और ऑक्साइड के रूप से जाने जाते हैं। फोटोग्राफी में कौन सा रासायनिक यौगिक प्रयोग किया जाता है? फोटोग्राफी में कौन सा रासायनिक यौगिक प्रयोग किया जाता है? तो वह है सिल्वर ब्रोमाइड का, सिल्वर ब्रोमाइड का। विद्युत तापी साधन के लिए तापी घटक बनाने के लिए जिस मिश्र धातु का प्रयोग किया जाता है वह कौन सी है? तो वह है नाइक्रोम मिश्र धातु, नाइक्रोम मिश्र धातु। स्टेनलेस स्टील में कौन से तत्व सम्मिलित हैं? स्टेनलेस स्टील में कौन से तत्व सम्मिलित हैं? तो यह है लोहा, क्रोमियम और कार्बन तत्व सम्मिलित हैं। ऑडियो और वीडियो टैप पर कौन सा रासायनिक पदार्थ का लेप रहता है? ऑडियो और वीडियो टैप पर कौन सा रासायनिक पदार्थ का लेप रहता है? तो उसमें आयरन ऑक्साइड का लेप रहता है, आयरन ऑक्साइड का लेप रहता है। किसी बिजली की इस्त्री को गर्म करने के लिए किस धातु का प्रयोग किया जाता है? बिजली की जो इस्त्री या प्रेस होता है उसको गर्म करने के लिए नाइक्रोम का प्रयोग किया जाता है। किस धातु से बनाए गए मिश्रण हवाई जहाज तथा रेल के डिब्बे में पुर्जे बनाने के काम आता है? तो वह है एल्यूमिनियम का, एल्यूमिनियम का। कौन सा तत्व सबसे पहले कृत्रिम रूप से उत्पादन किया गया था? कौन सा तत्व सबसे पहले कृत्रिम रूप से उत्पादित किया गया था? तो वह था प्लूटोनियम, प्लूटोनियम। यूरेनियम के रेडियो एक्टिव विद्युत के फलस्वरूप अनंत क्या बनता है? यूरेनियम के रेडियो एक्टिव विद्यमान के फलस्वरूप सीसा बनता है। पीतल किसकी मौजूदगी में निरंतर रहने में वायु में रंगहीन हो जाता है? पीतल किसकी मौजूदगी में निरंतर रहने से वायु में कैसा रंगहीन हो जाता है? तो यह हाइड्रोसल्फाइड, हाइड्रोसल्फाइड के कारण से। मणिक का लाल रंग किसकी मौजूदगी के कारण से होता है? मणिक का जो लाल रंग होता है वह क्रोमियम ऑक्साइड के कारण से होता है, क्रोमियम ऑक्साइड के कारण से।
पाइरेक्स कांच को अधिक सामर्थ्य बनाने के लिए क्या उत्तरदायी है? पायरेक्स कांच को अधिक सामर्थ्य बनाने के लिए बोरेक्स का उत्तरदायी होता है। कांच प्रबलित प्लास्टिक बनाने के लिए किस प्रकार के कांच का प्रयोग किया जाता है? तो कांच प्रबलित प्लास्टिक बनाने के लिए फाइरेक्स कांच का प्रयोग किया जाता है। फाइरेक्स कांच का प्रयोग किया जाता है। फोटोक्रोमेटिक कांच में किसकी उपस्थिति के कारण से काला रंग होने का गुणधर्म होता है? तो यह रजत ब्रोमाइड का, रजत ब्रोमाइड। किस तत्व को रसायन विज्ञान में आवारा तत्व की संज्ञा दी गई है? किस तत्व को रसायन विज्ञान में आवारा तत्व की संज्ञा दी गई है? तो यह दी गई है हाइड्रोजन तत्व को, हाइड्रोजन तत्व को। कौन सा तत्व ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? कौन सा तत्व ब्रह्मांड में सबसे अधिक पाया जाता है? तो वह है हाइड्रोजन। सामान्यतः निम्न में से किस भविष्य का ईंधन कहा जाता है? तो आधा हाइड्रोजन को कहा जाता है भविष्य का ईंधन। वनस्पति घी के निर्माण में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? वनस्पति घी के निर्माण में हाइड्रोजन गैस का प्रयोग किया जाता है। खाना पकाने के तेल को किस प्रक्रिया द्वारा वनस्पति घी में परिवर्तन किया जा सकता है? तो यह हाइड्रोजनीकरण के द्वारा, हाइड्रोजनीकरण के द्वारा। जल एक अच्छा विलयन है, विलायक है, यह किसके उच्च होने के कारण से होता है? तो यह जल का परावैद्युत स्थितांक होने के कारण से। विश्व के लगभग कितने प्रतिशत भूभाग पर जल है? तो विश्व के लगभग इकहत्तर परसेंट भूभाग पर जल पाया जाता है। समुद्री जल से शुद्ध जल किस प्रक्रिया द्वारा प्राप्त किया जाता है? समुद्री जल से शुद्ध जल प्राप्त करने की जो प्रक्रिया है वह है आसवन विधि, आसवन विधि। एक नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का क्या कार्य होता है? तो वह न्यूट्रॉन की गति को कम करना, न्यूट्रॉन की गति को कम करना। हाइड्रोजन के साथ सबसे अधिक यौगिक किस तत्व द्वारा बनाए जाते हैं? हाइड्रोजन के साथ सबसे अधिक यौगिक तत्व जो हैं वह कार्बन 113 द्वारा बनाए जाते हैं। भारी मशीनों में स्नेहक के रूप में किस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? तो भारी मशीनों में स्नेहक के रूप में ग्रेफाइट 114 का प्रयोग किया जाता है। हीरे का जवा ही, हीरे का जवाहरात के रूप में उपयोग उसके किस गुण पर निर्भर करता है? तो उसके अपवर्तनांक गुण पर निर्भर करता है। किसकी इस उपस्थिति के कारण से चूने का पानी वायु में रखने पर दूधिया हो जाता है? तो यह कार्बन डाइऑक्साइड रखने, कार्बन डाइऑक्साइड के कारण से। बियर को भंडारित करने के लिए पहले उसमें कौन सी गैस मिलाई जाती है? तो बियर को भंडारित करने से पहले उसमें CO2 gas मिलाई जाती है, CO2 gas मिलाई जाती है।
मृदु पेयों में दाब के अंतर्गत गैसों में से कौन उपस्थित रहता है? तो उसमें सी ओ टू उपस्थित रहता है। नेक्स्ट है कि गैसों के निम्न समूह में से कौन सा रहित घर प्रभाव में योगदान करता है? तो वह है carbon monoxide. Carbon monoxide. Transistor बनाने में आमतौर पर किसका प्रयोग किया जाता है? ट्रांजिस्टर बनाने में आमतौर पर सिलिकॉन का इस्तेमाल किया जाता है। विभिन्न प्रकार के कांच निर्माण में प्रयुक्त होने वाला मुख्य घटक कौन सा है? तो वह है सिलिका। सिलिका। फ्लेक्स बल्बों में किसकी वायुमंडल में मैग्नीशियम का तार रखा जाता है? तो यह नाइट्रोजन का तार रखा जाता है। बढ़ते हुए पौधों को किस तत्व की सबसे अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है? तो वह होती है नाइट्रोजन की। नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है। आकाश में बिजली चमकने पर कौन सी गैस उत्पन्न होती है? आकाश में बिजली चमकने पर नाइट्रोजन यानी कि एनओ गैस उत्पन्न होती है। अगला प्रश्न है कि प्रकाश रासायनिक धूप कोहरे बनाने के समय निम्न में से कौन सा एक गैस उत्पन्न होती है? तो नाइट्रोजन ऑक्साइड गैस उत्पन्न होती है। नाइट्रोजन ऑक्साइड गैस उत्पन्न होती है। हेबर विधि द्वारा औद्योगिक पैमाने पर किसका उत्पादन किया जाता है? हेबर विधि द्वारा औद्योगिक पैमाने पर किसका उत्पादन किया जाता है? तो इसमें अमोनिया का उत्पादन किया जाता है। हेबर विधि द्वारा अमोनिया के उत्पादन में किस उत्प्रेरक का प्रयोग किया जाता है? तो किसका? लोहा उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है। गोताखोर सांस लेने के लिए किस गैसों के मिश्रण का उपयोग करते हैं? गोताखोर जो होते हैं वह सांस लेने के लिए ऑक्सीजन तथा हीलियम गैस का मिश्रण का उपयोग करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है कि सुपरसोनिक वायुयान, सुपरसोनिक वायुयान समताप मंडल में किस पदार्थ विसर्जित करते हैं? तो वह करते हैं N O two, N O two विसर्जित करते हैं। वायुमंडल में कौन सी गैस पराबैंगनी किरणों को अवशोषण कर लेती है? वायुमंडल में कौन सी गैस सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को अवशोषण कर लेती है? तो वह है ओजोन गैस। पृथ्वी की सतह के ऊपर ओजोन परत किससे बचाव प्रदान करती है? पृथ्वी की सतह के ऊपर ओजोन परत किससे बचाव प्रदान करती है? तो यह पराबैंगनी किरणों से बचाव प्रदान करती है। गंधक के कितने परमाणु आपस में जुड़कर गंधक की वलय जैसी संरचना बनाते हैं? तो वह बनाते हैं आठ परमाणु आपस में जुड़कर।
अगला प्रश्न है कि वायु में किसकी अधिकता होने पर पेड़ की पत्तियाँ काली होकर गिर जाती हैं? तो एस ओ टू की अधिकता होने के कारण से। शर्करा और सल्फ्यूरिक अम्ल की अभिक्रिया से कौन सा शुद्ध रूप से प्राप्त होता है? शर्करा और सल्फ्यूरिक अम्ल की जो अभिक्रिया है इसमें कौन सा शुद्ध रूप प्राप्त होता है? तो हमें कार्बन शुद्ध रूप प्राप्त होता है। कौन सा हैलोजन तत्व जिनॉन के साथ मिलकर अधिकतम यौगिक बनाता है? कौन सा हैलोजन तत्व है जो कि जिनॉन के साथ मिलकर अधिकतम यौगिक बनाता है? तो वह है फ्लोरीन। क्या है? फ्लोरीन। किस हैलोजन सदस्य का उपयोग कीटाणुनाशक के रूप में किया जाता है? किस हैलोजन सदस्य का उपयोग कीटाणुनाशक के रूप में किया जाता है? तो वह है क्लोरीन का, क्लोरीन का। वायुयानों के टायरों में भरने में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? वायु वायुयान के जो टायर होते हैं उसमें किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो उसमें हीलियम गैस का प्रयोग किया जाता है। हीलियम को छोड़कर अन्य सभी अक्रिय गैसों को बाह्य कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? तो वह होते हैं 18। कितने? 18 होते हैं। एक विद्युत बल्ब के जीवन को बढ़ाने के लिए सामान्यतः उसे किससे भरा जाता है? तो उसे आर्गन गैस से भरा जाता है, आर्गन गैस से। कौन सा पदार्थ प्रकृति में तीन अवस्थाओं ठोस, द्रव एवं गैस में पाया जाता है? तो वह है H two O, H two O यानी कि जल है। कौन है? जल यानी पानी। अगला प्रश्न है कि विश्व का प्रत्येक पदार्थ अनंत सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है और यह सर्वप्रथम किसने कहा था? तो यह सबसे पहले कणाद ने कहा था। परमाणु में कौन से मूल कण समान संख्या में स्थित होते हैं? परमाणु में कौन से मूल कण हैं जो कि समान संख्या में स्थित होते हैं? तो वह है इलेक्ट्रॉन तथा प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन तथा प्रोटॉन। सबसे पहले इलेक्ट्रॉन के अवशेष का सफलतापूर्वक निर्धारण किसने किया था? सबसे पहले इलेक्ट्रॉन की आवेश का जो सफलतापूर्वक निर्धारण है यह मिलिकन ने कहा था। रदरफोर्ड के प्रकीर्णन परीक्षण में किसकी मौजूदगी को सिद्ध किया है? तो यह किया था परमाणु में न्यूक्लियस की, परमाणु में न्यूक्लियस की किया था। इलेक्ट्रॉन्स के तरंग प्रकृति की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति की जो खोज है यह सबसे पहले डी ब्रॉगली ने की थी, डी ब्रॉगली ने की थी। डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार कौन सा सबसे छोटा कण स्वतंत्र रूप में रह सकता है? तो वह रह सकता है परमाणु। किस न्यूक्लियर कण में कोई द्रव्यमान और कोई आवेश नहीं होता किंतु प्रचक्र होता है? तो वह है न्यूट्रॉन, न्यूट्रिनो, न्यूट्रिनो।
जिस तत्व के परमाणु में दो प्रोटॉन, दो न्यूट्रॉन तथा दो इलेक्ट्रॉन हो, उस तत्व का जो द्रव्यमान संख्या है वह कितनी होगी? तो वह होगी चार द्रव्यमान संख्या। आणविक कक्षा का अभिन्यास किससे नियंत्रित होता है? आणविक कक्षा का जो अभिन्यास होता है यह चुंबकीय क्वांटम संख्या से नियंत्रित होता है। एक आयनिक कार्बन परमाणु के नाभिक में क्या होता है? एक आयनिक कार्बन परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन और छह प्रोटॉन्स और छह न्यूट्रॉन होते हैं। अगला प्रश्न है कि दो इलेक्ट्रॉन्स एक ही कक्षा में होते हैं तो उनमें क्या पाया जाता है? यदि दो इलेक्ट्रॉन एक ही कक्षा में होते हैं तो उनमें विपरीत चक्रण पाया जाता है। कार्बन का परमाणु क्रमांक छः तथा परमाणु भार बारह है तो इसके नाभिक में कितने प्रोटॉन होते हैं? तो इसके नाभिक में टोटल छः प्रोटॉन उपस्थित होते हैं। अल्फा और बीटा किरणों की खोज किसने की थी? अल्फा और बीटा किरणों की खोज रदरफोर्ड नामक वैज्ञानिक ने की थी। नाभिक से निकलने वाले विकिरणों में किसकी वेदन क्षमता सर्वाधिक होती है? नाभिक से निकलने वाली जो किरणें होती हैं उनमें किसकी वेदन क्षमता सर्वाधिक होती है? तो वह है गामा किरणों की वेदन क्षमता सबसे अधिक होती है। दोस्तों इसी के साथ यह वीडियो हमारा समाप्त होता है। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल Shiksha Academy को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।